Hey guys, welcome back to my channel. मैं हूं प्रीति और आज हम बात करने वाले हैं एक South Korean mystery thriller film के बारे में। इस फिल्म का नाम है Intruder. ये फिल्म इसी साल मतलब 2020 में रिलीज हुई है। This film is written and directed by Son Won-pyung and produced by PARK Kyoungwon. इस फिल्म की IMDb rating है 6.3 आउट ऑफ 10 और 96% गूगल यूजर ने इसे लाइक किया है। ये कहानी है कांग की। वो एक आर्किटेक्ट है, अपने प्रोफेशनल लाइफ में काफ़ी सक्सेसफुल है, लेकिन उसका पर्सनल लाइफ पिछले कुछ महीनों से कम्प्लीटली बदल चुका है। छः महीने पहले उसने एक एक्सीडेंट में अपने पत्नी को खो दिया है। उसके आंखों के सामने गाड़ी उसे कुचल कर चली गई और वो कुछ नहीं कर पाया, और तब से लेकर आज तक वो बार-बार हिप्नोसिस के मदद से उस दिन को याद करने की कोशिश कर रहा है, जिससे उसे कुछ याद आए, कुछ क्लू मिल पाए और उसे ऐसा कुछ याद आए जिससे वो उस ड्राइवर को पकड़ पाए। लेकिन इतने दिनों के बाद भी ना वो पुलिस को कुछ डिटेल्स दे पाया है, ना पुलिस प्रोग्रेस कर पाई है। इनफैक्ट उस हादसे के वजह से कैंग साइकोलॉजिकली बहुत वीक हो चुका है। एंजाइटी, स्ट्रेस, डिप्रेशन, हर वक्त वो रेस्टलेस फील करने लगा है। उसके डॉक्टर ने उसे बहुत बार मेडिसिन प्रिस्क्राइब किया है, मगर वो दवाई लेना नहीं चाहता। इस हालत में अपनी छोटी सी बेटी येना का ख्याल रखना उसके लिए पॉसिबल नहीं था, तो वो अपना घर छोड़कर अपने पेरेंट्स के साथ रहने लगता है। घर से ऑफिस, ऑफिस से घर और बीच-बीच में पुलिस स्टेशन और डॉक्टर को विजिट करना, ये बन चुकी थी उसकी ज़िंदगी। लेकिन इसी बीच एक दिन उसे एक अननोन कॉलर से फ़ोन मिलता है जो किसी ऑर्फनेज से फ़ोन कर रहा था, और वो कैंग को इन्फॉर्म करता है उसकी जो बहन आज से 25 साल पहले खो चुकी थी उसका पता चला है। कैंग नेक्स्ट डे ही उससे मिलने जाती है, लेकिन उसके सामने जो लेडी बैठी थी वो उसकी बहन, ये मान लेना उसके लिए मुश्किल हो रहा था। हो सकता है उन दोनों में इतने सालों की दूरी है, इसीलिए इस लड़की को मतलब Yoo-jin को भी इतने सालों से अपने असली आइडेंटिटी के बारे में पता ही नहीं था। रिसेंटली उसके अडॉप्टिव पेरेंट्स की मौत के बाद ही उसे उनके बिलोंगिंग्स में से एक चिट्ठी मिली है जहां पर लिखा था उन्हें कैसे 25 साल पहले एक पार्क में से Yoo-jin मिली थी। तो ये बात पता चलने के बाद Yoo-jin अभी जिस ऑर्फनेज में एज अ वॉलंटियर नर्सिंग करती हैं वहाँ के ओनर से बात करती हैं और वो ही कैंग से कांटेक्ट करने में उसकी मदद करते हैं। 25 साल पहले की बात है, ना कांग को कुछ याद है ना Yoo-jin को, लेकिन जब भी कांग हिप्नोसिस के लिए जाता था उसे इस दिन की कुछ झलक ज़रूर दिखती थी, लेकिन सब कुछ धुंधला सा। तो ये Yoo-jin है कि नहीं, ये प्रूव करने के लिए सिर्फ डीएनए टेस्ट ही एक रास्ता है। वो दोनों ही सैंपल जमा करते हैं और पता चलता है ये लड़की ही सच में उसकी बहन है। डीएनए रिपोर्ट में 99.9% मैच आया है। कैंग की पेरेंट्स बहुत खुश है, स्पेशली उसकी माँ। वो तो अपनी बेटी को फिर से एक बार देखने के लिए तरस रही थी। तो वो लोग कुछ दिन के अंदर ही Yoo-jin से मिलने जाते हैं और उसे उनके साथ रहने के लिए ऑफर करते हैं।
जिस दिन Yoo-jin शिफ्ट कर रही थी उस दिन उसका पूरा परिवार उसे पिकअप करने गए थे और वहाँ पर उनके साथ मुलाकात होती है उसकी एक दोस्त की जो खुद भी एक नर्स है और वो Yoo-jin की बहुत तारीफ कर रही थी। पता चलता है Yoo-jin एक बहुत अच्छी नर्स है, स्पेशली एज्ड पेशेंट्स के लिए वो तो किसी एंजल से कम नहीं। उसके बारे में इतना पॉजिटिव रिव्यू सुनने के बाद भी पता नहीं क्यों कैंग उसे एक्सेप्ट कर ही नहीं पा रहा था। उसके मन में बस एक ही सवाल था, इस ऑर्फनेज ओनर को Yoo-jin का असली नाम कैसे पता चला? ये तो उसका फैमिली नेम है जो इतने सालों के बाद Yoo-jin के लिए खुद याद रख पाना तो इम्पॉसिबल है। उधर Yoo-jin अपने नए घर में बहुत इजीली एडजस्ट कर लिया है। कैंग को छोड़कर बाकी सबके साथ उसकी बॉन्डिंग काफ़ी अच्छी है। मॉम एंड डैड तो पहले से ही उसे लेकर एक्साइटेड थे, अब ये ना भी उसे पसंद करने लगी थी। क्यों ना करे, आजकल Yoo-jin ही उसे स्कूल से पिकअप करने लगी है। रात में कहानियाँ सुनाती है, बेड टाइम स्टोरीज, इवन सबके लिए खाना भी पकाती है और सब कुछ में वो जैसे परफेक्ट है, ऑलवेज स्माइलिंग। तो शायद उसका इतना परफेक्शनिस्ट होना ही कैंग को पसंद नहीं आ रहा था। उसकी कुछ बातें उसे अजीब लग रही थी। अगर वो दोनों भाई बहन हैं तो मिलकर घर को संभालेंगे, लेकिन Yoo-jin डायरेक्टली कैंग को इस घर के लिए सोचने से मना कर देती है, जैसे वो सब कुछ अकेले ही करना चाहती थी। Yoo-jin इस घर में आने के बाद से ही बहुत कुछ चेंज होने लगी थी, स्पेशली उसकी मॉम जो एक दिन भी चर्च जाए बिना नहीं रह पाती थी, वो अभी सब कुछ भूल कर सिर्फ Yoo-jin के साथ बिजी रहती है। इनफैक्ट वो तो Yoo-jin पर गॉड से भी ज़्यादा भरोसा करने लगी थी। Yoo-jin उसकी बहुत अच्छे से देखभाल करती है। इवन उसने एक नए लड़के को भी अपॉइंट किया है उसकी माँ की फिजिकल थेरेपी के लिए। कोई वजह नहीं थी, कोई प्रॉब्लम नहीं थी, इनफैक्ट सब कुछ बहुत अच्छा हो रहा था, लेकिन फिर भी कैंग को बहुत स्ट्रेंज फील हो रहा था। डॉक्टर से कहने पर डॉक्टर उसे फिर से कुछ दवाई देते हैं जिससे उसका एंजाइटी कम हो जाए और इस बार वो उन दवाई को लेता भी है, मगर उसका शक दूर नहीं हो रहा था। तो वो उसके घर के मेड जिसे वो आंटी बुलाता है उन्हें Yoo-jin पर नज़र रखने के लिए कह देता है। आजकल रात में उसे नींद नहीं आती, वो रात भर जागता रहता है। ऐसे ही एक दिन वो पानी पीने बाहर निकला तो उसे Yoo-jin दिखी और उसके बैक पर एक अजीब सी टैटू भी। नेक्स्ट डे जब कैंग अपनी बेटी को लेकर बैले क्लास में ड्रॉप करने जा रहा था तो Yoo-jin उसे रोकती है और ये ना भी अपनी बुआ के साथ जाने की जिद कर रही थी। तो फाइनली आंटी उनके साथ जाती है, नहीं तो कैंग कभी भी अपने बेटी को Yoo-jin के साथ तो नहीं छोड़ सकता था। बैले क्लास में जाने के समय एक हादसा होता है। एक आदमी Yoo-jin को देखकर उसका पीछा कर रहा था। आंटी को शक होता है शायद ये आदमी Yoo-jin को जानता है, लेकिन वो उसे किसी और नाम से बुला रहा था। Yoo-jin से पूछने पर वो तो उस आदमी को पहचानने से मना कर देती है, मगर उसके चेहरे पर टेंशन विजिबल था।
ज़रूर वो उसे जानती है। बैले क्लास के अंदर भी वो उस आदमी को देखकर छुप जाती है, लेकिन पार्किंग लॉट में वो आदमी यूजिन को ढूंढ लेता है। उन दोनों की बातों से हमें पता चलता है शायद इन लोगों के बीच कोई पुरानी दुश्मनी है। ये आदमी बहुत दिनों से यूजिन को ढूंढ रहा था और उसे यूजिन से किसी के बारे में पता लगाना था। कुछ देर बाद हमें फिर से यूजिन दिखाई देती है आंटी और यना के साथ एलिवेटर में, और उसे देखकर क्लियरली पता चल रहा था उसके साथ ज़रूर कुछ बहुत भयानक हुआ है। इवन आंटी को उसके नेक पर एक कट भी दिखाई देती है और जब वो लोग लौट रहे थे उन्हें पता चलता है पार्किंग लॉट में एक आदमी का खून हुआ है। ये वही आदमी था। आंटी उसका फेस देखकर चौंक जाती है, मगर उन्हें वहां पर एक बटन भी दिखाई देता है जो यूजिन के ब्लेजर का था, और वो लाश भी बिल्कुल वहीं पर थी जहां पर उनकी गाड़ी पार्क हुई थी। भले ही अभी वो गाड़ी किसी और जगह है, लेकिन आंटी को समझने में देर नहीं हुई इस आदमी के खून के साथ यूजिन का कुछ तो कनेक्शन है। वो कैंग को कॉल करने की कोशिश करती है, मगर उन्हें वो मौका ही नहीं मिलता। घर वापस आ जाने के बाद कैंग को पता चलता है आंटी उनके बॉयफ्रेंड के साथ भाग गई है। Isn't it funny? Kang तो बिलीव ही नहीं कर पा रहा था, मगर यूजुन उसे एक लेटर दिखाती है जो आंटी ने उन्हें देने के लिए कहा था, और इसमें उन्होंने अपने एलोपमेंट के बारे में स्वीकार कर लिया है और यूजिन ने भी उसे एक आदमी के साथ देखा था। कैंग के माता पिता इस बात को बहुत इजीली मान लेते हैं। इनफैक्ट आजकल वो लोग कुछ ज़्यादा ही यूजिन को सपोर्ट कर रहे थे। वो जो भी कह रही थी वही सच मान रहे थे और इस बारे में तो कोई बात कहने के लिए तैयार तक नहीं थे। लेकिन कैंग, उसके लिए ये मान लेना इम्पॉसिबल है कि आंटी ऐसे अचानक से एक आदमी के साथ भागे जहां उन्हें पता है कैंग ने उस पर भरोसा करके यना को छोड़ा था। कुछ दिन पहले कैंग को एक डिटेक्टिव जू के बारे में पता चला है जो उसके बीवी के केस को आगे से देखने वाले हैं। उनके पास एक डैश कैम फुटेज है जो अभी तो टूटी हुई है, तो उसे रिपेयर करने के बाद जू कैंग को इन्फॉर्म करने वाले थे। आज कैंग को पता चला है वो फुटेज आ गई है, तो वो देखने जाता है पुलिस स्टेशन और वो फुटेज देखकर उसका सारा शक जा रहा था यूजिन के ऊपर फिर से, क्योंकि इस फुटेज में एक्सीडेंट के वक्त वहां पर यूजिन दिखाई दे रही थी। वो वहां पर क्या कर रही थी उसे याद करना ही होगा। तो वो फिर से एक बार हिप्नोसिस की मदद लेता है। उसके डॉक्टर ने तो मना ही कर दिया था, मगर उसे एक लास्ट टाइम के लिए ये रिस्क तो लेना ही था। धीरे धीरे वो सबकॉन्शियसली उस दिन में पहुंच जाता है, मगर उसका ट्रॉमा, मेंटल ब्लॉकिंग्स उसे रोक रहा था। उसकी तबीयत खराब होने लगती है तो वो डॉक्टर उसे जगाने लगता है, मगर सेंस में लौटने के कुछ सेकंड पहले ही वो उस ड्राइवर का चेहरा और यूजिन को वहां पर देख लेता है बिल्कुल क्लियरली। वो बिल्कुल श्योर हो चुका था यह लड़की उसकी बहन नहीं है, उसका इंटेंशन कुछ और है जो बहुत ज़्यादा डार्क है। वो धीरे धीरे इस घर को, इस घर के लोगों को अपने कंट्रोल में कर रही है और पुराने लोगों को दूर करके अपने लोगों को ला रही है जो उसके बात अनुसार चले। जैसे रिसेंटली उसने आंटी की जगह एक नई मेड को अपॉइंट किया है।
घर लौटने के बाद कैंग उससे उस ऑर्फनेज के बारे में बात करना चाहता था, मगर वो बहुत क्लेवरली उसे अवॉइड करती है। तो कैंग नेक्स्ट डे ही उस ऑर्फनेज के वेबसाइट से वहाँ के एड्रेस के बारे में पता करता है, मगर जब वो फिजिकली वहाँ पर जाता है उसे पता चलता है वहाँ पर ऐसा कोई ऑर्फनेज नहीं है। इनफैक्ट इस नाम से कोई ऑर्फनेज कहीं भी एग्जिस्ट ही नहीं करता। जब वो घर लौट रहा था उसे एक एडवर्टाइजमेंट दिखता है जहाँ पर शेफ कोर्ट में एक लेडी थी। ये वही लेडी है जो एक नर्स है और जो अपने आप को Yoo-jin की दोस्त कह रही थी। लेकिन क्या एक नर्स मॉडल भी हो सकती है? कैंग उस लड़की को ट्रेस कर लेता है और उसे पता चलता है ये लड़की तो एक बहुत ही मामूली सी एक्ट्रेस है। पैसों के लिए उसने Yoo-jin के कहने पर नाटक किया था। घर जाके जब वो सबके सामने Yoo-jin को कन्फ्रंट करता है तो Yoo-jin रो धो के एक बहुत बड़ा सीन क्रिएट करती है। उसके पास कैंग के किसी भी सवाल का जवाब नहीं था। क्लियरली वो डर गई थी, इधर उधर के बातों से बात को घुमाने की कोशिश कर रही थी और अपने आंसुओं से कैंग के पेरेंट्स को मैनिपुलेट करने की कोशिश कर रही थी और उसका प्लान परफेक्टली एग्जीक्यूट भी हो रहा था। कैंग के पेरेंट्स अपने ही बेटे के खिलाफ बोल रहे थे, उन्हें अपने ही बेटे पर भरोसा नहीं था। वो लोग मानने के लिए तैयार ही नहीं थे कि ये लड़की उनकी बेटी नहीं है। बातों बातों में अचानक से उसकी माँ की तबीयत खराब हो जाती है, उनके नाक से खून बहने लगता है तो उसे जल्दी से हॉस्पिटलाइज किया जाता है। हॉस्पिटल में रात में Yoo-jin रुकने वाली थी। कैंग उसे वो मौका देता है और वो खुद जाता है घर में Yoo-jin के रूम की तलाशी लेने, लेकिन उसका रूम तो लॉक्ड है। अचानक से वहां पर योना आ जाती है। वो काफी बीमार लग रही थी। कैंग उसे सुलाने ले जाता है और उसे पता चलता है योना को हर रात Yoo-jin सुलाती है, उसे कहानियां सुनाती है और योना बार बार किसी ह्योन के बारे में बात कर रही थी। तो नेक्स्ट डे ही कांग उसके स्कूल में जाकर ह्योन के बारे में पता करते हैं, मगर ऐसा तो कोई स्टूडेंट है नहीं। उस दिन डिटेक्टिव जू से मिलने पर कैंग को उस पार्किंग लॉट वाले मर्डर केस के बारे में पता चलता है। वहां पर कोई कैमरा नहीं था तो खूनी को तो वो लोग नहीं देख पाए, लेकिन आंटी भी उसी दिन गायब हुई थी, तो कुछ तो कनेक्शन जरूर होगा। कैंग उन्हें बताता है उस दिन वहां पर Yoo-jin भी थी, तो वो डिटेक्टिव उसे भी इंटेरोगेट करने की डिसाइड करता है। और वैसे भी कैंग ने उन्हें ये भी कहा है वो शायद उसकी बहन नहीं है, तो उसका इंटेंशन, असली इंटेंशन पता करने के लिए कैंग ने जू को रिक्वेस्ट किया है। डिटेक्टिव जू नेक्स्ट डे ही Yoo-jin से मिलने जाते हैं। वो उस आदमी का फोटो भी दिखाते हैं, मतलब उस पार्किंग लॉट वाले विक्टिम का, मगर Yoo-jin कुछ भी जानने से इनकार करती है। वो कहती है आंटी की गायब हो जाना बिल्कुल नॉर्मल है, वो भाग गई है और उसे एक आदमी के साथ उसके पिता ने भी देखा है। ये तो सरासर झूठ है, मगर इस बात का टेस्टिफाई खुद उसका पिता करते हैं। ऐसा लग रहा था वो अपने वश में नहीं है। उनके हाथ पैर कांप रहे थे और उनके नाक से भी खून बह रहा था।
और वो बिल्कुल एक हिप्नोटाइज्ड पर्सन की तरह बात कर रहे थे। डिटेक्टिव जू तो वहां पर गए थे कैंग की तरफ से इन्वेस्टिगेट करने, लेकिन Yoo-jin ने उसे ऐसे अपने बातों के जाल में फंसा लिया है जिससे जू के नज़रों में कैंग ही सस्पेक्ट बन चुका है। आफ्टर ऑल आंटी ने लास्ट कॉल उसे ही किया था, भले ही बात ना हो पाए, लेकिन अभी जू के सस्पेक्ट लिस्ट में Yoo-jin नहीं कैंग है। उस रात जब कैंग घर लौटता है वो अपने पेरेंट्स को देखता है बिल्कुल रोबोट की तरह बैठकर टीवी देख रहे हैं, लेकिन उन्हें देखकर लग ही नहीं रहा वो लोग जिंदा इंसान हैं। उनका चेहरा बिल्कुल एक्सप्रेशनलेस है। कैंग जब अपने बेटी से मिलने जाता है तो उसे पता चलता है योना को अपने माँ के मौत के बारे में सब कुछ पता चल चुका है और वो कैंग से बहुत ज़्यादा नाराज़ है। अब ये काम तो सिर्फ Yoo-jin का ही हो सकता है। कैंग खुद को संभाल नहीं पाता, वो Yoo-jin को कन्फ्रंट करता है और गुस्से में उसे एक थप्पड़ भी मारता है। लेकिन इस बार भी उसकी माँ उसे ही भला बुरा सुनाती है। उनका मानना था कि कैंग नहीं चाहता ये प्रॉपर्टी Yoo-jin को मिले, इसीलिए वो उसे अपनाने से इनकार कर रहा है। अपने माँ से ये सब सुनकर कैंग को बहुत खराब लगता है, तो वो उसी रात योना के साथ अपने घर वापस जाने की डिसाइड करता है। मगर योना तो उसके साथ जाने के लिए तैयार ही नहीं थी। कैंग उसे अपने तरफ खींचता है तो योना गिर जाती है और इस बार भी Yoo-jin ही उसे संभालती है। एज if Kang से ज्यादा परवाह तो उसे है। पता नहीं उसके साथ ये सब क्या हो रहा है। कैंग बिलीव तक नहीं कर पा रहा था आज उसका अपना परिवार उसके खिलाफ है और अभी Yoo-jin तो अपनी सीमा पार कर ली है। वो कैंग पर कैरेक्टरलेस होने का आरोप लगाती है। गुस्से में कैंग उसे चोक करने लगता है, मगर Yoo-jin के चेहरे पर जीत की हंसी देखने लायक थी। क्यों ना हो, सब कुछ उसके प्लान के अकॉर्डिंग जो चल रहा है। उस रात कैंग को किसी के विस्परिंग की आवाज़ सुनाई देती है। जैसे ही वो नींद से जागता है उसे अपने आसपास कई सारे परछाई नजर आती है। वो नीचे भागता है, अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए एक चाकू भी उठाता है, मगर यहाँ पर तो कोई नहीं है। वो जब बहुत ज़्यादा डर गया था उसी वक्त उसे वो नई मेड दिखाई देती है जिसके पेरेंट्स के रूम से निकल रही थी, और जैसे ही वो पीछे मुड़ती है कैंग को उसके नेक पर वही सेम टैटू दिखती है। उसे देखकर ही जैसे कैंग की तबीयत और ज़्यादा खराब होने लगी थी। वो अपने डॉक्टर को कॉल करता है, मगर उसका डॉक्टर भी उसके बातों को सीरियसली नहीं ले रहे थे। उनका मानना था कैंग ये सब कुछ हेलुसिनेट कर रहा है और बेवजह शक करना तो उसकी बीमारी बन चुकी है। लेकिन फिर भी वो कुछ वक्त के लिए योना को अपने पास रखने के लिए राजी हो जाता है। अपने बेटी को डॉक्टर के पास छोड़कर कैंग जाता है उस पार्किंग लॉट वाले मर्डर विक्टिम के घर। अगर Yoo-jin उसे जानती है मतलब उन दोनों का पुराना कोई कनेक्शन है, कुछ तो क्लू ज़रूर मिलेगा। लेकिन उसके घर से कैंग को सिर्फ इतना ही पता चलता है कि इस आदमी की बेटी थी हेवोन, जिसका जिक्र योना बार-बार करती है, और वो आज से एक साल पहले गायब हो चुकी है।
उस घर से लौटते वक्त कैंग को पता चलता है उसके रियल्टर ने उसके फ्लैट में लाइट जलते हुए देखा है, लेकिन उसका फ्लैट तो पिछले कई महीनों से बंद पड़ा है, वहां पर कौन हो सकता है। कैंग उसी वक्त भागकर उसके फ्लैट में जा पहुंचता है और वहां पर कैंग को आंटी की लाश मिलती है। वो जैसे ही घर से बाहर भागने की कोशिश करता है, उस पर कोई हमला करके उसे बेहोश कर देता है। वैसे ही वो काफ़ी वीक फील कर रहा था और जब उसका सेंस लौटता है वो अपने आप को होस्टेज पाता है। किसी ने उसे चेयर से बांध रखा है। उसे अपने सामने एक आदमी दिखाई देता है जिसका चेहरा वो कभी नहीं भूल सकता। यही तो वो ड्राइवर है, वो खूनी, और उसके पास कई तरह की ड्रग्स भी है। उसने शायद कैंग को भी कुछ इंजेक्ट किया है। उसके नाक से भी खून बहने लगा है, बिल्कुल उसकी माँ और उसके पिता की तरह। उन दोनों में हाथापाई होता है। फाइनली कैंग अपने आप को फ्री करने में कामयाब हो भी जाता है, मगर उस आदमी से उसे कुछ खास बातें पता चलती है। असल में ये जो Yoo-jin है वो और इस ग्रुप के ये लोग सभी मिलकर एक होली चाइल्ड की तलाश कर रहे हैं, एक परफेक्ट चाइल्ड, एक स्पेशल सोल जो उनका लॉर्ड बन पाए। ये पागल लोग किसी ब्लैक कल्ट के मेंबर्स है जहाँ पर भगवान की जगह किसी बच्चे को पूजा जाता है। लास्ट टाइम उन लोगों ने हेवोन को चुराया था। उसने ये सब मेंटल टॉर्चर कुछ दिन सहन करने के बाद सुसाइड कर लिया। तो उनकी नेक्स्ट लॉर्ड होने वाली है योना। Yoo-jin उनकी लीडर पिछले कई महीनों से इस प्लान को सक्सेसफुल करने की कोशिश कर रही है। उसने उसके घर में जाने के बाद से ही उन्हें ड्रग्स देना शुरू कर दिया था। उनके खाने में, ड्रिंक्स में, इवन हवा में भी उसने ड्रग्स मिलाया था। और वो विस्परिंग्स, वो तो उसका हिप्नोटाइज करने का तरीका था। कैंग तो ऑलरेडी पता चल चुका था ये लोग कितना वायलेंट हो सकते हैं, तो वो जल्दी से घर भागता है और घर में उसके लिए Yoo-jin वेट कर रही थी विथ पुलिस। कैंग जू को इस रिलीजन के बारे में, इस कल्ट के बारे में और इन ड्रग्स के बारे में बताने की कोशिश करता है, मगर तब तक Yoo-jin ने उसका ब्रेन वॉश कर दिया था। उसने कांग को एक एग्रेसिव मेंटल पेशेंट साबित कर दिया था। उसने घर में सीसीटीवी कैमरास लगाई थी और उन फुटेजेस में से चुन चुन कर वो वही मोमेंट्स जू को दिखाया है जिसमें कैंग अपने बेटी को पुश कर रहा है और Yoo-jin को चोक कर रहा है और चाकू के साथ उस नई मेट को डरा रहा है, जो कि सच नहीं है। कैंग को सबसे ज़्यादा शौक तो तब लगता है जब उसे पता चलता है उसका डॉक्टर भी इनसे मिला हुआ है। उसने ही डिटेक्टिव जू को कहा है कैंग पागल हो चुका है, तो कैंग को चाइल्ड अब्यूज और डोमेस्टिक वायलेंस के चार्जेस पर अरेस्ट कर लिया जाता है और योना को भी Yoo-jin के पास ही भेज दिया जाता है। कैंग को जब ले जा जा रहा था तब Yoo-jin उससे पर्सनली मिलकर उसे अपने प्लान के बारे में बताती है, कैसे उसने सबसे पहले उसके पत्नी को टारगेट बनाया था। असल में कैंग हमेशा से बिजनेस माइंडेड था, अपने बीवी के लिए उसके पास समय ही नहीं था। योना होने के बाद तो उसकी बीवी हमेशा डिप्रेस्ड रहने लगी थी और इस ग्रुप के लोग ऐसे ही लोगों को निशाना बनाते हैं। कैंग की बीवी कुछ दिनों तक इस कल्ट में शामिल हुई थी, मगर धीरे धीरे जब उसे महसूस हुआ उनकी नज़र योना पर है, उसने इस ग्रुप से भागने की कोशिश की।
वो कैंग से भी इस बारे में बात करना चाहती थी, मगर कैंग के पास उसके लिए वक्त ही नहीं था। जब इस ग्रुप के लोगों को पता चला उनके एग्जिस्टेंस खतरे में है, उन्होंने उसके बीवी को मार डाला। यूनजी वहां पर प्रेजेंट रहकर सब कुछ एग्जीक्यूट कर रही थी, इसीलिए उस डैश कैम फुटेजेस में वो दिखी थी। अभी कैंग को सब कुछ पता है, लेकिन फिर भी वो बिल्कुल हेल्पलेस है। वो ऑफिसर से बहुत रिक्वेस्ट करता है उसके बातों को समझने के लिए, इवन उन्हें उसके फ्लैट के बारे में भी बताता है जहाँ पर शायद अभी भी दो लाश है, मगर पुलिस को वहां से कुछ नहीं मिलता। तो मजबूरन कैंग उस गाड़ी का एक्सीडेंट कर देता है और एक दूसरी गाड़ी से लिफ्ट लेता है, मगर पता चलता है ये लोग भी उसी ग्रुप का है। किसी तरह से कैंग उन्हें मारकर अपने आप को बचाता है और इस गाड़ी में जो डेस्टिनेशन सेट किया गया था वहां पर जा पहुंचता है। वहां पर उसे Yoo-jin और योना दिखाई देते हैं। योना उनके लॉर्ड बनने के लिए बिल्कुल तैयार थी, लेकिन वो Yoo-jin के बर्ताव से बहुत ज़्यादा डर गई थी, इसीलिए अपने पापा को देखकर वो भागकर उनके पास आ जाती है। Yoo-jin पहले तो धर्म के नाम पे कैंग को मैनिपुलेट करने की पूरी कोशिश करती है और उसके बाद उस पर चाकू से हमला कर देती है, मगर लड़ते वक्त वो अपना बैलेंस मेंटेन नहीं कर पाती और पहाड़ से नीचे गिर जाती है और उसके मौत के साथ साथ उसकी ड्रग और विस्परिंग इफेक्ट भी खत्म हो जाता है। कैंग के पेरेंट्स समझ पाते हैं Yoo-jin ने कैसे उन्हें मैनिपुलेट किया, उन्हें हिप्नोटाइज करके उनसे वही बातें बुलवाई जो वो चाहती थी। ठीक ऐसा ही उसने ह्यूवोन के पिता के साथ भी किया था। वो और उसके फॉलोअर्स सब कुछ कुछ इस तरह से ही प्लान करते थे जिससे उन पर कोई शक ना कर पाए, समाज के नज़रों में वो लोग सिक्योर हो जाए और विक्टिम का परिवार ही पागल बन जाए। ह्यूवोन के पिता ने उसे ढूंढ निकाला, मगर उनकी बेटी तो कब की मर चुकी थी और Yoo-jin ने उसका भी खून कर दिया था अपने बचाव के लिए। फिर से एक इन्वेस्टिगेशन शुरू होता है और इस बार पुलिस को पता चलता है इस काल्ट के बारे में। उस पहाड़ के एक कोने में उनका एक सो कॉल्ड मंदिर भी है, उनका अपना एक धर्म भी है गुड ट्रूथ, और उनका काम ही है धर्म के नाम पे लोगों के विश्वास के साथ खेलना। उन लोगों ने वर्जिन मैरी और नेपाल के कुमारी पूजा के कॉन्सेप्ट को मिक्स करके अपना ये धर्म बनाया था। उनके लिए एक स्पेशल चाइल्ड, एक परफेक्ट चाइल्ड ही भगवान है। और फॉलोअर्स इंक्रीज करने के लिए वो लोग एक के बाद एक लड़कियों को किडनैप करते थे। पता नहीं कितने बच्चों की जान ली थी उन लोगों ने। अभी तो वो बिल्डिंग खाली पड़ा है, मगर इस ग्रुप के मेंबर्स अभी भी लापता है। पुलिस उन्हें ढूंढने की पूरी कोशिश कर रही है। लास्ट में हमें कैंग अपने पूरे परिवार के साथ दिखाई देता है। वो अभी खुश है, वो अभी डिप्रेशन से बाहर आ चुका है और अपने पेरेंट्स और बेटी के साथ उनका रिलेशनशिप भी पहले से काफ़ी बेहतर है। दोस्तों ये फिल्म यहाँ पर ही एंड होती है और मैं इस वीडियो को भी यहाँ पर ही एंड करती हूँ। Thank you so much for watching this video. Tata.